तो चलिए स्टूडेंट एमसीक्यू के मैराथन क्लास में आज आपके लिए एक और नई क्लास के साथ M1R5 की एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास होने जा रही है, ठीक है। तो ये क्लासेस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, तो इनको जरूर ज्वाइन करें, कभी ना कभी एक बार जरूर देख लें। अगर आप लाइव शाम को नहीं देख पाते हैं सेवन पी एम तो बाद में आप इसको कभी भी देख सकते हैं। और कोशिश की जा रही है कि आपको कम से कम हर एक वीडियो में सौ क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जाएं, जिससे कि आपका एक हंड्रेड पे हंड्रेड क्वेश्चन का पूरा एमसीक्यू पैटर्न आपके लिए तैयार हो जाए, ठीक है। तो अभी पहले हमने आपको क्लास दी थी जो थी आपकी मैराथन फुल फॉर्म से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, और सेकंड क्लास हमने दी थी आपको m1-r5 की, जिसमें आपको बताए गए थे File Extension से संबंधित क्वेश्चन। तो इसमें भी मेरे मान से सौ से ऊपर क्वेश्चन थे। और ये होगी आपकी क्लास नंबर तीन जो कि हम आपको देने वाले हैं शॉर्टकट कीज के ऊपर, ठीक है। लिब्रे ऑफिस से संबंधित जितने भी शॉर्टकट कीज या विंडोज से संबंधित जो भी शॉर्टकट कीज होती हैं उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आपके बनते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आएगा जरूर, ठीक है। इसके बाद हम लोग एप्लीकेशन में चलेंगे, यानी कि लिब्रे ऑफिस के जो भी एप्लीकेशंस हैं, जैसे कि Libre Office Calc, Libre Office Impress और लिब्रे ऑफिस राइटर से संबंधित क्वेश्चंस जो बनते हैं उनके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो आपको जो भी नोट्स आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं उनकी वीडियोस देखिए यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। मैंने प्लेलिस्ट बना दी है M two R five I T W D class practice, M three की, एम फोर की, और ये जो आपकी वीडियो अपलोड हुई है वो आपकी एम वन की है, उसकी प्लेलिस्ट यहीं पे नीचे अवेलेबल है, ठीक है। ये वाली देखिए अवेलेबल है। तो सारी प्लेलिस्ट बना दी, इसी के अंदर आपको सारी वीडियोस मिलेंगी। अगर आपको पूरी वीडियोस चाहिए तो आप मुझको मैसेज करें व्हाट्सएप पे, या पीडीएफ नोट चाहिए इनके तो भी आपको मिल जाएंगे। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं फटाफट मॉक टेस्ट पे, और लिब्रे ऑफिस से संबंधित मॉक टेस्ट आज हम आपके लिए यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ओपन करते हैं, आप लोग अपने आंसर जो है नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, जो भी हैं ए बी सी डी जो आपको लगे। मैं यहाँ पे अभी स्टार्ट करता हूँ लाइव, ठीक है। तो ये है हमारे पास पहला क्वेश्चन जो कुछ इंपॉर्टेंट है, और आपको डेमोन्स्ट्रेशन भी करके दिखा देंगे कि इसका उपयोग जो है वो कहाँ पे कहाँ किया जाता है, जिससे कि आपको समझ में अभी भी आएगा कि जो कीवर्ड हम बताएंगे वो कहाँ पे यूज होती है, ठीक है। तो वर्क अगर करेगी तो आपको दिखा देंगे, नहीं करेगी तो आप उसको सिर्फ नोट कर लें। तो पहला यहाँ पे देख सकते हैं प्रेसिंग इज क्यू, ठीक है, way is to cycle between open program window. देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में है, और इसमें जो पूरी पीडीएफ हमारे पास अवेलेबल है ट्वेंटी फोर पेजेस की है, और कोशिश की गई इसमें आपको कितने क्वेश्चन है, देखिए सिक्सटी फाइव क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो जितने हो जाएंगे मैं आपको करा दूंगा, एक कोशिश करेंगे सौ के ऊपर आपको बता दें।
तो पहला देख लेते हैं कि दबाने, कोई बटन है उसको दबाने के बाद ओपन विंडो के बीच मूव करने के लिए आप जा सकते हैं। यानी कि एक विंडो, जैसे कि मान लीजिए अभी ये पीडीएफ ओपन है, अब आप बैकग्राउंड में देखिए नीचे कितनी सारी टास्क पे फाइलें ओपन होती हैं, तो उस पर जाने के लिए कौन सी की दबाएंगे। देखिए मैं आपको वर्क करके दिखाता हूँ। अभी हम ऑल्ट और टैब दबाएंगे, देखिए यहाँ पे हमारे सामने कितनी सारी विंडो आपको दिखाई दे रही होंगी डिस्प्ले पे। तो आप ऑल्ट टैब दबाते जाएंगे तो विंडो पे ये मूव होता जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी पे भी जा सकते हैं, ठीक है। तो कौन सी की होती है विंडो पे मूव करने के लिए? ऑल्ट और टैब। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए हमने रेड कलर से इसीलिए यहाँ पे लिख दिया है ऑल्ट और टैब, ठीक है। विंडो पे ओपन प्रोग्राम विंडो पे मूव करने के लिए या ओपन दूसरे प्रोग्राम को ओपन करने के लिए उस पर जाने के लिए ऑल्ट और टैब बटन का उपयोग यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। तो पहले का ऑप्शन हो जाएगा ए। सिंपल सा है, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में, तो आप इस प्रकार से तैयारी कर सकते हैं। What is the shortcut key of cut, यानी कि कट करने की शॉर्टकट की क्या है। तो कट करते किस प्रकार से, जैसे कि ये आपका डॉक्यूमेंट है, इसको हमें कट करना है तो हम इसको यहाँ पे क्लिक करके भी कट कर सकते हैं, लेकिन इसकी शॉर्टकट की और क्या होती है, कंट्रोल और सी नहीं होगी, ठीक है, कंट्रोल एक्स होती है, ठीक है। हमने कट कर लिया, अब पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we कर दिया, ठीक है। तो कट करने की जो आपकी की है वो क्या हो जाती है, कंट्रोल एक्स। इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं ये सब क्वेश्चन, ठीक है। थोड़ा सा लो लेवल के हैं लेकिन हमको पढ़ने तो जरूर हैं क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, अपना कमेंट आप जरूर किया करें जब लाइव वीडियो चला करें, आप मेरे आंसर बताने से पहले, तो उससे क्या होगा, आपकी तैयारी हो जाएगी। What is the shortcut key for system reboot, अपने कंप्यूटर सिस्टम को हमको रिबूट करना है, उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगी, यानी कि कंप्यूटर आपका एक बार बंद होके अपने आप चालू हो, तो उसके लिए देखिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल ऑल्ट और डिलीट हम दबाते हैं तो आपका रीस्टार्ट का मेनू आपके सामने आ जाता है, ठीक है। तो कंट्रोल और डिलीट का आप दबा के यहाँ पे कर सकते हैं। Control R, control alt, window R दबाएंगे तो आपका रन कमांड यहाँ पे ओपन होगा, ठीक है। तो control alt delete. Next, to rename a file folder, कोई आपका फाइल फोल्डर बना हुआ है उसको रीनेम करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, जैसे कि हम डेस्कटॉप पर ले चलते हैं, मान लीजिए ये M two R five practical का जो है इसको रीनेम करना है तो दो तरीके हैं, आप राइट क्लिक करके यहाँ से रीनेम कर सकते हैं और शॉर्टकट की के लिए हम दबाएंगे फंक्शन की टू, यानी कि एफ टू दबाएंगे तो ये रीनेम हो जाएगा। तो वही पूछा गया है, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन हो जाएगा एफ टू। किसी भी फाइल को रीनेम करने के लिए यहाँ पे हम प्रेस करते हैं एफ टू, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए पूछा गया which shortcut key is use to use is hide और show side bar in LibreOffice Writer. Writer का क्वेश्चन है, ठीक है। लिब्रे ऑफिस राइटर में साइड बार को, ठीक है, बोला गया है साइड बार को हाइड और अनहाइड करने के लिए क्या यूज किया जाता है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा है, देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है आपके सामने है, जो रेड कलर से वो आंसर ठीक है, तो उसको आप ना देखते हुए पहले अपने आंसर ठीक करें। बाकी अगर हम देखें यहाँ पे क्या वर्क करता है कि नहीं, तो कंट्रोल F5 यहाँ पर शो हो रहा है, तो देखिए कंट्रोल F5 दबाएंगे तो यहाँ पे कोई भी एक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो कभी कभार ये एक्शन नहीं भी होता है, कोई ज़रूरी नहीं कि हर बार वो एक्शन करे। तो हम चलते हैं अपने MCQ पर। तो यहाँ पे शॉर्टकट की तो हाइड साइड बार देखिए यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हम एक बार इसमें से देखिए कंट्रोल फाइव दिया गया, तो कंट्रोल फाइव से तो कुछ होना ही नहीं है, ठीक है। हमने कंट्रोल फाइव दिया, कुछ नहीं हुआ। उसके बाद हमारा क्या दिया गया है यहाँ पे, कंट्रोल और कंट्रोल एफ फोर थे तो आपका क्लोज हो जाएगा। ऑल्ट एफ फाइव इसको भी देख लेते हैं दबा के, ऑल्ट एफ फाइव, तो देखिए इससे भी कोई भी मेनू ओपन नहीं हो रहा। तो ज़रूरी नहीं है कि वो हर समय वर्क करे, आपकी देखिए ऑप्शन होते हैं, कभी कभार हमको टूल पे जाके कस्टमाइजेशन भी करना होता है, उस शॉर्टकट की यहाँ पे आपको बनानी होती है, मॉडिफाई यहाँ पे करनी होती है उसकी शॉर्टकट की को, ठीक है। तो कीबोर्ड में यहाँ पे देखिए शॉर्टकट कीज होती हैं, यहाँ पे सब लगी होती हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे सारी शॉर्टकट कीज दी हुई हैं, ठीक है। तो इसको कभी कभार क्या होता है, कभी कभार चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, इस कारण से ये काम नहीं करते हैं, मॉडिफाई इनको करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन ऑप्शन है वो यही है जो कि इस क्वेश्चन के अनुसार है, साइड बार को हाइड या छुपाने के लिए लिब्रे ऑफिस राइटर में। तो हमने लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन किया हुआ है, तो हो सकता है लेटेस्ट वर्जन का प्रभाव हो, लेकिन ऐसा नहीं है। कंट्रोल एफ फाइव इसमें हमारा शो हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, तो आप नोट कर लें। उसके बाद what is the shortcut key to open formula bar in LibreOffice Writer. Formula bar open करने के लिए F2 दिया है, F4, F5, F6। तो फॉर्मूला बार ओपन करने के लिए अगर मैं F2 दबाते हैं तो देखिए क्या होता है, फॉर्मूला बार देखिए ओपन हो गया, ठीक है। तो देखिए हर बार मैंने कहा है वर्क करेगा, जो जो इसमें पहले से बाय डिफॉल्ट बनी होंगी वो आपकी वर्क करेंगे। देखिए फॉर्मूला बार यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, F2। Formula bar open करने के लिए F2 का दबाते हैं। F2 का अदर सॉफ्टवेयर में और इस्तेमाल होता है, जैसे कि F2 का रीनेम करने के लिए होता है फाइल फोल्डर के लिए, लेकिन लिब्रे ऑफिस राइटर में F2 का यूज़ करते हैं फॉर्मूला बार को खोलने के लिए, ठीक है। तो आपको याद करना पड़ेगा हर एक सॉफ्टवेयर के अनुसार। सेवन है what is the shortcut key to insert table in Writer. अगर हमको टेबल को इंसर्ट करना है तो देखिए control F two, control F three, control F twelve दिया है, तो देखते हैं क्या काम करती है। कंट्रोल एफ ट्वेल्व दबाते हैं तो देखिए फिलहाल तो कोई वर्क हमको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो देखिए कोई ज़रूरी नहीं कि वो वर्क करे, मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो कभी कभार वर्क नहीं भी करता है, तो मैंने अभी कंट्रोल एफ ट्वेल्व दबाया लेकिन कोई वर्क नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन शॉर्टकट की है, इसके अनुसार जो दी गई है कंट्रोल एफ ट्वेल्व से आप राइटर में इंसर्ट कर सकते हैं अपनी टेबल को, ठीक है। तो अच्छी बात है, लेकिन ये वर्क इस समय आपके सामने नहीं कर रही है। तो इंसर्ट करने के लिए अगर टेबल पे हम जाएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन हमको मिलेगा इंसर्ट टेबल का, ठीक है। तो कभी कभार आप लोग इसको अगर मान लीजिए वर्क ना करे तो एक बार आप लोग क्या करिए, इसको क्लोज करके और दोबारा भी ओपन कर सकते हैं, तो हो सकता है कि आपको वो वर्क करने लगे, ठीक है। तो ये भी आप एक बार कभी कभार करके देख लीजिएगा। फिलहाल अगर वो वर्क करे चाहे ना करे, आपको तो एमसीक्यू लगाने हैं, आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि काम देखिए अब यहाँ पे अभी देखिए मैंने क्या कहा था, वर्क आपका करने लगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा एक बार आप लोग रीस्टार्ट भी कर लिया। अब जैसे कि हमने एफ ट्वेल्व दबाया, देखिए आपका इंसर्ट टेबल आपका शो हो गया। अब यहाँ पे जैसे हम इंसर्ट करेंगे टेबल देखिए इंसर्ट हो गया, ठीक है। तो ये है आपका सिस्टम इस प्रकार से। कंट्रोल एफ फाइव वाला था, तो देखिए कंट्रोल एफ फाइव अभी भी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा, कंट्रोल एफ ट्वेल्व से आप इंसर्ट करा सकते हैं टेबल को लिब्रे ऑफिस राइटर में। सेवन है what is the key combination of page break. अगर हमको पेज ब्रेक करना है उसके लिए, तो पेज ब्रेक करने के लिए लगभग सभी में एक ही शॉर्टकट की होती है, कंट्रोल इंटर दबाते हैं, देखिए पेज ब्रेक यहाँ पे होता जा रहा है। अभी यहाँ पे सात पेजेस यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। देखिए पेज ब्रेक हो गया, नीचे आ गया। तो ये है आपकी शॉर्टकट की पेज को ब्रेक करने की। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, control plus enter LibreOffice Writer में किसी भी पेज को ब्रेक करने की, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है which shortcut key is used to create a new document. तो न्यू डॉक्यूमेंट के लिए लगभग सभी में जो शॉर्टकट की होती है वो कंट्रोल एन ही होती है। तो हमने कंट्रोल एन दबाया तो देखिए न्यू डॉक्यूमेंट ओपन हो गया, ठीक है। तो ये हम कर देते हैं क्लोज और न्यू डॉक्यूमेंट पे आ जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा कंट्रोल एन, ठीक है। बाकी देखिए और ऑप्शन भी दिए गए हैं आपको फंसाने के लिए, लेकिन आप लोग जो ऑप्शन टिक कीजिएगा कंट्रोल एन वाला, ठीक है। नेक्स्ट है नंबर टेन में लिब्रे ऑफिस राइटर में कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग डबल अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है। तो देखिए डबल अंडरलाइन करनी है तो आपको कंट्रोल शिफ्ट डी है, कंट्रोल शिफ्ट यू है। अब बाकी अदर्स सॉफ्टवेयर में आपकी कंट्रोल यू होती है, ठीक है, अंडरलाइन करने के लिए। लेकिन इसमें देखिए ऑप्शन में क्या दिखा रहा है, कंट्रोल डी है डबल अंडरलाइन करने के लिए। देखते हैं क्या यहाँ पे वर्क करती है। मान लीजिए हम कुछ लिखते हैं यहाँ पे, मान लीजिए हमने ये लिखा, अब यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करते हैं और दबाते हैं कंट्रोल डी, तो देखिए कंट्रोल डी दबाया तो देखिए ये डबल अंडरलाइन इसके नीचे आ चुकी है। अभी इसको बड़ा करते हैं थोड़ा, तो देखिए डबल अंडरलाइन इसके नीचे आ गई, ठीक है। तो इस प्रकार से ये काम करता है। ऐड टू डिक्शनरी कर देंगे तो ये आपका हट जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन इसका मतलब ठीक है, कंट्रोल डी इसका ऑप्शन बनेगा। नंबर 11 है, in Libre Office Writer which shortcut key use to increase a font size. अब देखिए शॉर्टकट की के लिए इंक्रीज फॉन्ट साइज बोला है, तो अब इसमें बोला है कंट्रोल प्लस आपका जो ब्रैकेट्स देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। इन, इन ब्रैकेट के माध्यम से आप इसको फॉन्ट को बड़ा या छोटा कर सकते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल के साथ ये जो ब्रैकेट है, अब ऑप्शन देखिए ए एंड बी, तो ये और ये दोनों ऑप्शन होगा जिससे कि आप इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो हम लोग देखते हैं कोशिश करके, मान लीजिए इस पर हम सेलेक्ट करते हैं और देखिए ये बड़ा हो भी रहा है, ठीक है। देखिए कितना अच्छा ऑप्शन है, कंट्रोल्स और हम दबा रहे हैं यहाँ पे एरो की, ठीक है। आपके एंटर के ऊपर की होती है, उसको दबाने देखिए छोटा बड़ा हो जाता है। ये कितना अच्छा इसमें फीचर है आपके लिब्रे ऑफिस राइटर में, ठीक है। तो ऑप्शन क्या बनेगा, दोनों ही ऑप्शन इसमें ठीक होंगे, ठीक है। मैंने जो प्रेस की है, इससे जब हम प्रेस कर रहे हैं तो इंक्रीज हो रहा है फॉन्ट, ठीक है, प्लस में जा रहा है, और जब इसको हम प्रेस कर रहे हैं तो सॉरी दोनों को ही बेसिकली प्रेस कर रहे हैं। जो इधर वाले जो सिंबल है राइट साइड में, ये हमारे प्लस कर रहे हैं, और जो इधर वाले सिंबल हैं आपके आपके एंटर की के ऊपर होंगे तो ये हमारे फॉन्ट को माइनस कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से तो दोनों ही ऑप्शन यहाँ बेसिकली ठीक होगा। और कंट्रोल दबा के अगर इसको दबाएंगे तो यहाँ पे माइनस होगा, ठीक है। अब यहाँ बोला है साइज बढ़ाने के लिए, साइज बढ़ाने के लिए ये दोनों मैंने आपको बताया, घटाने के लिए बोलता तो सिर्फ ये ऑप्शन होता है, ठीक है। तो सिंपल सा है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। आप अब अगर आप खाली ये लगा देते या इसमें से ये लगाए तो आपको गलत हो जाता है, क्योंकि इससे भी वो बढ़ेगा, इससे भी बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए कंट्रोल के साथ है, आप जब आप इस बटन को दबाएंगे तो उस बटन में दोनों ही ऑप्शन एक साथ दिए होते हैं, ठीक है। तो अगर हमको ऊपर वाली या नीचे लेनी है उसके साथ हमको शिफ्ट दबाना पड़ता है, लेकिन इसमें क्या है सिर्फ कंट्रोल के साथ, तो आपको ये नहीं पता है कि आप किस पे काम कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे जो ऑप्शन है दोनों सेलेक्ट किए गए। In Libre Office Writer which shortcut की जो तो सेव एस। अब देखिए सेव एस करने के लिए अगर एम एस वर्ड में हम जो बात करें तो हमको दी आती है कि एफ ट्वेल्व, ठीक है, लेकिन इसमें है कंट्रोल शिफ्ट और एस। हम दबाते हैं कंट्रोल शिफ्ट और एस हमने दबाएंगे तो देखिए सेव एस का ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये शॉर्टकट की सही है, ऑप्शन हो जाएगा ए। तो चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में हेडिंग थ्री के लिए शॉर्टकट कुंजी कौन सी है, ठीक है। सभी ऑफिस में आपकी हेडिंग्स होती हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखें ये सेंटर्स पे है, इसी प्रकार से हेडिंग्स भी होती हैं, देखिए अंडरलाइन ये सारी चीज़ें हैं। तो अगर आप एम एस वर्ड का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट हेडिंग दिखाई देती है, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए आपको हेडिंग लगानी तो देखिए कंट्रोल वन टू थ्री, देखिए ये हेडिंग्स हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हेडिंग दी गई है सारी ये। तो अगर क्वेश्चन के अनुसार देखा जाए तो यहाँ पे कंट्रोल वन, अब ये हेडिंग नंबर तीन लगानी है, ठीक है। हेडिंग नंबर तीन लगाने के लिए कंट्रोल कंट्रोल तीन दबाएँगे, कंट्रोल प्लस थ्री, ठीक है। अगर हेडिंग वन बोलता तो कंट्रोल दबा के वन दबाएँगे तो देखिए कंट्रोल वन आ जाएगी, ठीक है। इसको आपको करना है इस प्रकार से select, one two three four five six five तक हेडिंग अवेलेबल है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फाइव तक की हेडिंग बस यहाँ पे लगती है। तो ये है, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो ये है कुछ इस प्रकार से आपका जो है बनेगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन कंट्रोल थ्री, ठीक है। और M what is the shortcut key of superscript in Writer. अगर सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट होती है उसको लिखना है तो कंट्रोल शिफ्ट और पी। चलिए इसको देख लेते हैं, इसको सेलेक्ट किया, कंट्रोल शिफ्ट कंट्रोल शिफ्ट और पी दबाया, देखिए ये सुपर स्क्रिप्ट फॉर्मेट में आ गया, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए होती है इटैलिक बोल्ड, ठीक है, अंडरलाइन, और इसी में कहीं ना कहीं होगी, इसमें थोड़ा सा आपको ढूंढना पड़ सकता है, इसीलिए इसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए है कि आप इसकी शॉर्टकट की इसको तैयार कर लें, ठीक है। तो सुपर स्क्रिप्ट अगर हमको लगाना है तो कौन सी शॉर्टकट की बन जाएगी इसमें, कंट्रोल शिफ्ट और पी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फटाफट। इन कल्क बोला है which shortcut key is use to insert a function. अगर हमको फंक्शन यूज करना है कल्क में फंक्शन इंसर्ट करने के लिए कौन सी की है, तो कल्क हमारे पास ये है, और हमको फंक्शन इंसर्ट करना है तो शॉर्टकट की के अनुसार यहाँ पर देखिए ऑप्शन F2 दिया है, F3 है, कंट्रोल F2 और कंट्रोल F3। तो देखते हैं कंट्रोल F2 से क्या होता है, तो हम यहाँ पे चलते हैं और दबाते हैं कंट्रोल F2। तो कंट्रोल F2 दबाए, देखिए यहाँ पे फंक्शन विजार्ड आपके सामने ओपन हो गया, जिसमें कि सारे फंक्शन ए से लेके जेड तक जितने भी फंक्शन होते हैं इसमें लगभग सभी फंक्शन यहाँ पे आपके दिए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आप, ठीक है। तो बाकी यहाँ से आप बाय डिफ़ॉल्ट उसके डेटाबेस के जैसे कि यहाँ पे लिस्ट के अनुसार दे सकते हैं, मैथमेटिकल फंक्शन देखने हैं तो यहाँ पे मैथमेटिकल मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये है आपके लिए फंक्शन विजार्ड को ओपन करने की शॉर्टकट की control F2। Most important question है ये। कल्क में प्रिंट प्रीव्यू अगर आपको देखना है तो उसके लिए शॉर्टकट की कौन सी होगी, तो ऑप्शन बनेगा कंट्रोल शिफ्ट ओ। चलिए इसको भी दिखा देते हैं। जैसे मान लीजिए है यहाँ पे कोई डेटा आपने लिखा हुआ है, अब हमको इसको देखना है प्रिंट प्रीव्यू में, तो कैसे देखेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और ओ, कंट्रोल शिफ्ट और ओ दबाते हैं तो देखिए क्या आता है, प्रिंट प्रीव्यू, ठीक है। तो ये भी आपकी काम कर रही है। और यहाँ से इसको अगर आपको क्लोज करना है तो क्लोज करने के लिए ये है क्लोज प्रीव्यू, ठीक है। तो ये हो गया आपका। तो कंट्रोल शिफ्ट ओ से आप प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं लिब्रे ऑफिस कल्क में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 है, इम्प्रेस का बोला है, इम्प्रेस में किसी भी शेप को पीछे सेंड करने के लिए, सेंड टू बैक करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, ठीक है। तो प्लस की जो की है हमारे कीबोर्ड में काम नहीं करती है, तो इसलिए मैं आपको अभी दिखा नहीं पाऊंगा इसका प्रैक्टिकल। बाकी आप अपने में करके देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए ये टेक्स्ट लिखा हुआ है और इसी में एक इमेज भी मान लीजिए आपका लगा हुआ है, तो उस, उस इमेज को आगे या पीछे करने के लिए, स्लाइड को ऊपर नीचे करने के लिए, जैसे कि ये इसके ऊपर मान लीजिए आप लेंगे, इसको बैक में ले जाने के लिए यहाँ से ऑप्शन होता है, ठीक है। अरेंज करने पे जाएंगे तो यहाँ पे बैक, देखिए बैक फॉरवर्ड और फ्रंट का ऑप्शन होता है, ठीक है। लेकिन अगर इसको शॉर्टकट की के माध्यम से किया जाए तो क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, ठीक है। तो ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर है 18, पूछ, पूछ रहा है न्यू स्लाइड इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है। न्यू स्लाइड यहाँ पे है तो दबाते हैं कंट्रोल एम, तो आपकी न्यू स्लाइड जो है वो ओपन हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे, देखिए न्यू स्लाइड का ऑप्शन आता है, यहाँ से आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल एम, कंट्रोल एम है आपकी शॉर्टकट की। और कंट्रोल एन करेंगे तो देखिए कंट्रोल एन दबाएंगे तो न्यू फाइल आपकी ओपन होगी। कंट्रोल हम लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस पे चलते हैं और कंट्रोल एन से देखिए क्या आता है, न्यू विंडो ओपन हो जाती है, ठीक है। <clears throat> उसी प्रकार से अगर शिफ्ट कंट्रोल कंट्रोल शिफ्ट और एम दबाते हैं, देखिए उस केस में क्या होगा, यहाँ पे हम दबाते हैं कंट्रोल शिफ्ट और एम, तो कंट्रोल शिफ्ट एम दबाने से कोई भी प्रोसीजर नहीं हो रहा है यहाँ पे। और शिफ्ट और एम दबा के भी देख लेते हैं हम लोग, शिफ्ट और एम दबा के देखेंगे तो भी कोई आपका वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, कंट्रोल और M. Shortcut key for presentation slide show, तो सभी में स्लाइड स्लो को ओपन या रन करने के लिए F5 की का यूज़ करते हैं, जो कि आपकी यहाँ पे दी होती है, ठीक है। यहाँ पे स्लाइड स्लो पे जाके देखिए ये लिखा हुआ है स्टार्ट फ्रॉम स्लाइड F5, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ए। क्वेश्चन नंबर 20 है, यदि आप इम्प्रेस प्रेजेंटेशन का विंडो क्लोज करना चाहते हैं तो कौन सा दबाएंगे। तो इम्प्रेस मान लीजिए कि ये खुला हुआ है, इसकी विंडो क्लोज करनी है तो हम दबाएंगे कंट्रोल और F4 ने कंट्रोल W दबाने से इसको क्लोज किया जा सकता है, जैसा कि इसमें दिया हुआ है ऑप्शन में। तो control W, control X, control B, ठीक है। कंट्रोल बी से तो आपका बोल्ड वगैरह होगा, कंट्रोल एक्स या नन ऑफ दिस भी ऑप्शन है। तो देखते हैं कंट्रोल और दबाते हैं डब्लू, तो देखिए ये क्लोज हो गया विंडो, ठीक है। तो कंट्रोल डब्लू का यूज करेंगे विंडो को क्लोज करने के लिए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में। Question number 21, in Impress which shortcut is use to insert a template. In template insert करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और एन, कंट्रोल शिफ्ट और एन, ठीक है। तो यहाँ से अपना टेम्पलेट लेके यहाँ पे टेम्पलेट मैनेजर ओपन हो जाएगा। अब जिस प्रकार का टेम्पलेट आपको चाहिए वो आप टेम्पलेट यहाँ पे लगा सकते हैं। प्रेजेंटेशन का चाहिए तो देखिए यहाँ पे आपको टेम्पलेट मिल जाएंगे, ठीक है। बने बनाए टेम्पलेट्स इस प्रकार से होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉपी करने के लिए शॉर्टकट की आपकी कौन सी है, तो कंट्रोल सी है, ठीक है। फटाफट नोट कर लीजिए। हेल्प और सपोर्ट खोलने के लिए तो किसी में भी आपको अगर हेल्प मेनू खोलना है ये आपका, तो इसकी शॉर्टकट की होती है F1। लगभग सभी सॉफ्टवेयर में F1 ही होती है आपके शॉर्ट हेल्प कुंजी को खोलने के लिए, तो F1, ठीक है। 22 नंबर है लिब्रे ऑफिस राइटर में साइड बार को छिपाने या दिखाने के लिए शॉर्टकट की क्या है? साइड बार जो आपका होता है हाइड और हाइड करने के लिए कंट्रोल F5, ठीक है। लिब्रे ऑफिस राइटर में बोला है तो कंट्रोल दबा के आप F5 दबाएंगे तो उसको हाइड और अनहाइड आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लिब्रे ऑफिस राइटर में प्रिंट प्रीव्यू अगर देखना है तो लिब्रे ऑफिस राइटर में या फिर कल्क में या किसी में भी देखना है तो उसकी शॉर्टकट की क्या होगी, कंट्रोल शिफ्ट और ओ, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया, इस प्रकार से आप तीनों ही सॉफ्टवेयर में यूज़ करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप एम एस वर्ड यूज़ करेंगे तो वहाँ पे शॉर्टकट की अलग होगी। लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यू स्टाइल के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? न्यू स्टाइल आपको लगानी है तो शिफ्ट दबा के 11, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है इस प्रकार से और न्यू स्टाइल आपको लगानी है तो शिफ्ट दबा के हम दबाते हैं 11, तो देखिए यहाँ पे स्टाइल का ऑप्शन आ जाता है, हेडिंग 1, हेडिंग 5 और आ जाता है ऑप्शन यहाँ पे डिफ़ॉल्ट स्टाइल का, ठीक है। तो इस प्रकार ऑलरेडी यहाँ पे नेम एक्सचेंज है, आप कोई यहाँ पे नाम दे के अदर नाम से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका इसमें शिफ्ट 11। लिब्रे ऑफिस राइटर में ऑटो स्पेलिंग चेक करने के लिए शिफ्ट एफ सेवन, शिफ्ट दबा के एफ सेवन से आप स्पेलिंग चेक का फीचर जो है वो एक्टिवेट डीएक्टिवेट कर सकते हैं, शिफ्ट सेवन, ठीक है। आपका वर्ड में डिफरेंट होता है। लिब्रे ऑफिस राइटर में डॉक्यूमेंट के अंत में जाने के लिए किस शॉर्टकट की प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पे है, मान लीजिए कर्सर आपका और अंत में आपको जाना है तो कंट्रोल और एंड दबा देंगे तो यहाँ पे आप एंड में आ जाएंगे, या कंट्रोल हो दबा देंगे तो देखिए ये देखिए एंड दबाया तो यहाँ पे है, ये मान लीजिए टेक्स्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे आपका कर्सर है, आपको एंड में जाना है तो कंट्रोल दबा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, होम दबा देंगे तो पहले आ जाएगा। तो दो क्वेश्चन हो जाते हैं, एंड में जाने के लिए हो जाएगा तो कंट्रोल प्लस एंड की दबाएंगे, ये आपके एरो के ऊपर सारी की होती हैं। और अगर एंड से पहले स्टार्टिंग में जाना है तो कंट्रोल प्लस होम की दबाएंगे, ठीक है। तो दो क्वेश्चन यहाँ से आपके निकल आते हैं शॉर्टकट की के। नेक्स्ट है हमारे पास लिब्रे ऑफिस कैल्क में टाइम इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, कंट्रोल शिफ्ट प्लस दबाएंगे तो आपका टाइम इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद is shortcut की तो open a new spreadsheet open करने के लिए कंट्रोल एन, ठीक है। हमारे पास ये है न्यू स्प्रेडशीट ओपन करनी है तो कंट्रोल एन दबा देंगे, न्यू आ जाएगी, ठीक है, सिंपल सी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which shortcut key is use to delete a cell in LibreOffice Calc. अब इसमें हमको सेल डिलीट करनी है तो देखिए इसमें मान लीजिए कोई सेल है उसको डिलीट करना है, जैसे कि मान लीजिए ये डेटा लिखा हुआ है तो हम क्या दबाएंगे, कंट्रोल और क्या लिखा हुआ है प्लस और माइनस, ठीक है। एक बार कंट्रोल प्लस माइनस दबाएंगे तो आपकी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो उसको नोट कर लें और प्रैक्टिस भी कर लें, प्रैक्टिकल कर लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। फोर थर्टी टू नंबर है फॉर्मेट सेल को लिखने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है, फॉर्मेट सेल, ठीक है। तो फॉर्मेट वही मैंने आपको बताया, तो कंट्रोल वन टू थ्री फोर जितने भी आपके हैं ये फॉर्मेट सेल हैं।
ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा वन। फॉर्मेट सेल को ओपन कर लिए कंट्रोल प्लस वन, ठीक है। तो ये देखिए फॉर्मेट सेल आपकी यहाँ से ओपन हो जाती है, जिसमें कि हमारा फॉन्ट होता है, स्टाइल और साइज का ऑप्शन आता है, ठीक है। ये लिब्रे ऑफिस कैल्क का है क्वेश्चन। लिब्रे ऑफिस कैल्क में अगर फॉर्मेट सेल को ओपन करने के लिए कंट्रोल वन, लेकिन इसमें जो अगर हम कंट्रोल वन का यूज़ करते हैं तो क्या चेंज होती है, हेडिंग चेंज होती है। ये देखिए हेडिंग चेंज हो रही है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आप हर जगह सेम ऑप्शन लगा के चले आएंगे, तो ये गलती मत करिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। इसमें देखते हैं क्या दिया गया है। हाँ, थर्टी थ्री में बोला है कैल्क में संपूर्ण वर्कशीट को सेलेक्ट करने के लिए, तो सभी को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए है, और दूसरा है देखिए ए और बी, कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस से भी आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ये है सीट नंबर वन पे आते हैं और इसमें सभी को सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल ए दबाएंगे तो इस प्रकार से, और दूसरा है कंट्रोल शिफ्ट के साथ आप देखिए इस प्रकार से भी स्पेस बार का भी यूज़ करके इसको सेलेक्ट कर सकते हैं अगर इंटायर रो और कॉलम को सिलेक्ट करना है। कंट्रोल और शिफ्ट से नहीं होगा, कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार से आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये दोनों ही ऑप्शन आपके ठीक हो जाएंगे, ठीक है। तो हो जाएगा बी, ए और बी। थर्टी फोर है लिब्रे ऑफिस कैल्क में बाहर निकलने के लिए, लिब्रे ऑफिस कैल्क में है, बाहर जाना है यहाँ से, तो हम दबा देंगे कंट्रोल डब्लू और ये क्लोज हो जाएगा, सिंपल सा है, ठीक है। और लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल के बाईं ओर जाने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है, बाईं ओर जाना है मान लीजिए हमको, तो हम दबाएंगे, मान लीजिए यहाँ पे है और हमको जाना है बाएं, ये आपका बाएं हो जाएगा, तो शिफ्ट दबा के टैब दबाएंगे, देखिए ये बाएं जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा है, ठीक है। तो क्या आप कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करेंगे, शिफ्ट दबा के टैब बाएं जाने के लिए शॉर्टकट की में हम लोग यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। ए, आपका जो इम्प्रेस में अगर हमको सब स्क्रिप्ट लिखनी है तो उसकी शॉर्टकट की क्या होगी, तो जैसे कि मान लीजिए लिखा हुआ है, इसमें हमको सब स्क्रिप्ट में लिखना है तो उसकी शॉर्टकट की है यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और बी। ये देखिए इस प्रकार से ये सब स्क्रिप्ट में चेंज हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा कंट्रोल शिफ्ट और बी, यानी कि ए ऑप्शन इसमें ठीक होगा। उसके बाद है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, एक स्लाइड प्रेजेंटेशन के दौरान एक के बाद एक हाइपर लिंक को सेलेक्ट करने के लिए, मान लीजिए एक, एक आ, आपके पास हाइपर लिंक है, ठीक है, उसके बाद आपको एक अनदर हाइपर लिंक सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे टैब दिया हुआ है, कंट्रोल के दिया हुआ है, कंट्रोल एच है। तो देखिए बेसिकली ये है स्लाइड प्रेजेंटेशन में, ठीक है। तो अगर यहाँ पे है तो एक के बाद एक स्लाइड को अगर आपको लेना है तो टैब देखिए दबाएंगे तो देखिए यहाँ पे ये टैब का ऑप्शन है आपका, ये टैब यहाँ पे काम करता है, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा, अभी इसमें हाइपर लिंक लगा नहीं, जब हाइपर लिंक आप इसमें लगा देंगे तो उसके बाद आप ये कंट्रोल टैब दबाएंगे तो ये उस प्रकार से ये काम करेगा, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा ए टैब।
ठीक है, उसके बाद है पोस्ट के लिए, पेस्ट के लिए शॉर्टकट की क्या है, तो पेस्ट के लिए लगभग सभी में कंट्रोल वी ही रखी गई है, तो ऑप्शन हो जाएगा कंट्रोल वी. ठीक है, राइटर में सब स्क्रिप्ट लिखने के लिए तो control shift V, question repeated है, फटाफट आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, लिब्रे ऑफिस राइटर को बंद करने के लिए तो कंट्रोल डब्लू होगा, देखिए यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, लिब्रे ऑफिस राइटर में एडिट ऑटो टेक्स्ट के लिए शॉर्टकट की कौन सी है, एडिट ऑटो टेक्स्ट इसने पूछा लिब्रे ऑफिस राइटर में। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन है कंट्रोल एफ थ्री, तो यहाँ पे चलते हैं और दबाते हैं कंट्रोल एफ थ्री, तो देखिए ऑटो टेक्स्ट का ऑप्शन यहाँ पे खुल जाता है और यहाँ पे कोई भी नाम डाल के ऑटो टेक्स्ट वगैरह आप बना सकते हैं या हेडिंग वगैरह इंसर्ट भी कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से बन जाएगा आपका ऑटो टेक्स्ट। ठीक है, ये देखिए लोगो वगैरह इस प्रकार से आ जाएगा। ठीक है, हम कंट्रोल जेड करके वहीं पे ले आते हैं। तो इसकी शॉर्टकट की क्या है, control F three auto text को एडिट करने के लिए। ठीक है, फोर्टी टू नंबर है, लिब्रे ऑफिस राइटर में बुलेट अगर हमको लगानी है, इंसर्ट करनी है तो शिफ्ट दबा के एफ ट्वेल्व तो लगा के देख लेते हैं। यहाँ पे दबाते हैं शिफ्ट और एफ ट्वेल्व दबाते हैं, देखिए बुलेट आपके सामने लग गई। इसी प्रकार से कंट्रोल सी और वी करेंगे, इस प्रकार से कंट्रोल ऑल करेंगे और शिफ्ट दबा के एफ ट्वेल्व दबाएंगे, देखिए सभी में बुलेट आपकी लग जाएंगी। ठीक है, तो इस प्रकार से काम करता है बुलेट फीचर। कंट्रोल सी करते हैं और यहाँ पे करते हैं control V, V, control all और शिफ्ट ट्वेल्व। तो देखिए तीनों में ही आपकी जो है बुलेट इस प्रकार से आ जाएगी। ठीक है, इसको और छोटा कर लेते हैं तो ये देखिए तीन बुलेट आपकी आ गई। ठीक है, इस प्रकार से लगा सकते हैं बुलेट्स को किसके माध्यम से, शॉर्टकट की जो है शिफ्ट एफ ट्वेल्व। देखिए कितनी अच्छी शॉर्टकट की है। फोर्टी थ्री है, in LibreOffice Calc which shortcut key use to all cell, आपका बोला है सेल डायलॉग्स बॉक्स। ठीक है, तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में अगर हम आते हैं और सेल डायलॉग्स बॉक्स ओपन करना है तो अब देखिए यहाँ पे है कंट्रोल वन दबाते हैं तो देखिए सेल डायलॉग्स बॉक्स आपका ओपन हो जाता है। ये क्वेश्चन आ चुका है मेरे मान से अभी। कल के प्रोग्राम में नया टेम्पलेट खोलने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और एन का यूज़ किया जाता है। लिब्रे ऑफिस कैल्क में साइड बार को छिपाने के लिए कंट्रोल एफ फाइव का यूज़ किया जाएगा, ये भी आ चुका है। ठीक है, उसके बाद लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल में किसी संख्या को डेट बदलने के लिए, ठीक है, तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में है और हमको डेट बदलना है तो कंट्रोल शिफ्ट और थ्री। ठीक है, यहाँ पे है, मान लीजिए आपको डेट बदलना है, कंट्रोल शिफ्ट और एफ थ्री दबाएंगे तो डेट यहाँ पे आप चेंजमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो उसकी शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और थ्री है। ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट और थ्री, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट थ्री के माध्यम से आप इसको चेंजमेंट कर सकते हैं। समझ में आ गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, 47 है, लिब्रे ऑफिस में कमेंट अगर लिखना है तो control alt C Libre Office. अब इसमें लिब्रे ऑफिस किसी में भी चले जाए, कमेंट मान लीजिए आपको लिखना है तो कंट्रोल ऑल्ट और सी, जैसे कि मान लीजिए यहीं पे हैं और हमको कमेंट लिखना है तो कंट्रोल ऑल्ट सी दबाते हैं तो देखिए कमेंट का ऑप्शन आ जाता है। सेम इसी प्रकार से यहाँ पे है, कंट्रोल ऑल्ट ऑल्ट और सी दबाते हैं, देखिए यहाँ पे भी कमेंट का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो लगभग सभी में लिब्रे ऑफिस में किसी में भी सॉफ्टवेयर में कमेंट डालना है तो कंट्रोल ऑल्ट सी का यूज़ करेंगे। अगली सीट पर जाने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल दबा के टैब। किसी भी सीट पर जाने के लिए कंट्रोल टैब दबाएंगे तो वहाँ पे सीट का ऑप्शन आएगा, आप जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे है कंट्रोल टैब दबाएंगे तो यहाँ से जितनी भी सीट वगैरह ओपन होंगी आप उस पर ईजिली जा सकते हैं, ठीक है। Next question number 49, spreadsheet में सेलेक्टेड सेल्स को रो को सेलेक्ट करने के लिए किसका उपयोग किया था? In spreadsheet which shortcut key is used to select row, ठीक है। रो अगर सेलेक्ट करना है तो शिफ्ट दबा के स्पेस बार, यहाँ पे हम हैं मान लीजिए, और शिफ्ट दबा के हम स्पेस बार दबा देखिए पूरी रो सेलेक्ट हो जाती है, ठीक है। इसी प्रकार से इसी प्रकार से कंट्रोल एक और अभी जो मैंने आपको बताई थी उसका भी प्रयोग करेंगे तो आप इजीली सेलेक्ट कर सकते हैं कॉलम को भी, ठीक है। उसके बाद है to rename a file folder के लिए तो हमारे पास होती है F2, आपको बताया जा चुका है। राइटर में टेबल इंसर्ट करने के लिए आपको क्वेश्चन आया था, कंट्रोल F12 note कर लीजिए। फॉर्मेट सेल को खोलने के लिए कंट्रोल 1, ठीक है, ये भी आपको आया था अभी। और एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड में जाने के लिए हाइपरलिंक के लिए टैब का यूज़ करते हैं। हाइपरलिंक के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है, हाइपरलिंक लगाने के लिए कंट्रोल के, सभी में आपको पता है। इम्प्रेस में एक टेक्स्ट बॉक्स को ओपन करने के लिए, यानी कि टेक्स्ट बॉक्स इम्प्रेस में यूज़ करना अगर हमको, तो देखिए ये है इम्प्रेस, ठीक है। और टेक्स्ट बॉक्स ओपन करने के लिए F2 दिखा रहा है, तो यहाँ F2 दबाते हैं, देखिए क्या ओपन होता है, कुछ ओपन होता है कि नहीं यहाँ पे। तो देखिए कोई भी चीज़ यहाँ पे ओपन नहीं हो रही, किसी भी प्रकार का कोई टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे ओपन नहीं होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ, और अगर कंट्रोल टी दबाते हैं तो देखिए क्या यहाँ पे कुछ वर्क होता है। कंट्रोल टी दबाते हैं तो कोई भी वर्क, हाँ देखिए टेक्स्ट का ऑप्शन आ जाता है, ये टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है। तो ये देखिए कंट्रोल टी दबाया तो हमने टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो which shortcut key use to text box in Impress, तो यहाँ पे हो सकता है ये ऑप्शन ना हो के कंट्रोल टी होगा, ठीक है। तो इसको आप ठीक कर लें, हो सकता है ये ऑप्शन ना हो, गलत ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट हो गया हो, तो इसीलिए मैं आपको लाइव भी करके दिखा देता हूँ। तो कंट्रोल टी से यहाँ पे टेक्स्ट का ओपन आता है, ना कि F2 से। देखिए F2 से भी आ रहा है, अब यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो F2 से भी आपका आ रहा है और मैं पहले F2 से दिखा देता हूँ। तो अभी मान लीजिए यहाँ पे हैं तो अभी देखिए F2 से आपका आ रहा है, ठीक है। और अभी मैं इसको क्लोज करता हूँ और फिर से ओपन करके आपको दिखाता हूँ। उसके बाद देखते हैं किससे आता है, तो जिससे कि आपको जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो टेक्स्ट अगर हमको यूज़ करना है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस ओपन करते हैं और पहले हम दबाएंगे F2, ठीक है। तो अब हमको टेक्स्ट लगाना है तो हम F2 दबाएंगे, देखिए F2 से टेक्स्ट आपका आ जा रहा है, ठीक है। मैंने दबाया और आ गया, तो कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन आपका ठीक है, इसका मतलब ऑप्शन हो जाएगा F2। तो what is shortcut की यूज, तो टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स लगाने के लिए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में क्या दबाएंगे, F2, ठीक है, यही ऑप्शन ठीक है। 56 लिब्रे ऑफिस राइटर में टेम्पलेट को मैनेज करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और एन, ये भी आ चुका है अभी। लिब्रे ऑफिस राइटर में पेस्ट स्पेशल के लिए control shift V, LibreOffice Writer में आपका बोला है, ये है राइटर, और इसमें कंट्रोल शिफ्ट और बी दबाएंगे तो पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन यहाँ पे खुलता है, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट बी के साथ, कंट्रोल शिफ्ट वी है, सॉरी मैं बी प्रेस कर रहा था, कंट्रोल शिफ्ट और वी के साथ देखिए पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका ए। 58 है लिब्रे ऑफिस राइटर में पैराग्राफ अगर परिवर्तन करना यानी लाइन को ब्रेक करने के लिए लिब्रे ऑफिस कहाँ बोला है आपका ये राइटर में। तो मान लीजिए अब यहाँ पे है, लाइन को आपको ब्रेक करना है तो शिफ्ट दबा के आपको दबाना एंटर, देखिए लाइन ये इस प्रकार से ब्रेक हो जाएगी, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन हो जाएगा आपका शिफ्ट इंटर। 59 पे आते हैं, कल्क में सेव करने के लिए control shift S, save as करने के लिए कल्क में बोला है कंट्रोल शिफ्ट और एस दबाएंगे तो सेव एस का ऑप्शन आएगा, ठीक है। ये देखिए आ गया कंट्रोल शिफ्ट एस। कल्क में आप किसी कुंजी को नंबर फॉर्मेट में अगर डेट बदलना है, कोई नंबर लिखा हुआ है, change the number format as date, ठीक है, तो कंट्रोल शिफ्ट और थ्री दबा के आप उसको चेंजमेंट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट और थ्री दबा के आप इसमें चेंजमेंट कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट 61 है, पूरी रो को सिलेक्ट करने के लिए मैंने बता दिया, शिफ्ट दबा के स्पेस हमको दबाना है, शिफ्ट दबा के स्पेस बार, तो देखिए पूरे कॉलम को ये आपका सिलेक्ट कर देता है। और शिफ्ट दबा के टैब दबाएंगे तो दूसरी चीज़ है यहाँ पे, शिफ्ट दबा के टैब से ये बैक आता है, कंट्रोल दबा के टैब से कुछ नहीं होता है, ठीक है, ऑल्ट दबा के टैब से ये हट जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से शिफ्ट दबा के स्पेस अगर हम दबाते हैं तो ये आपका पूरे कॉलम को सिलेक्ट करता है, कंट्रोल दबा के स्पेस दबाते हैं तो कुछ नहीं होता है, ऑल्ट दबा के स्पेस दबाते हैं तो भी कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो ये नोट कर लें। 62 है, इन लिब्रे ऑफिस कल में शॉर्टकट की कन्वर्ट आ करेंसी में अगर हमको कन्वर्ट करना है तो कंट्रोल शिफ्ट एफ फोर से आप उसमें करेंसी डाल सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट और क्या बोला है आपका, कंट्रोल शिफ्ट और फोर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री, लिब्रे ऑफिस कैल्क में डॉक्यूमेंट फॉर्मेट को क्लियर अगर करना है, कोई डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है उसको क्लियर करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल एम। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है मान लीजिए डेटा, उसको क्लियर करने के लिए कंट्रोल एम आप दबाएंगे तो वो डॉक्यूमेंट आपका जो है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटी फोर है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में किसी वैल्यू को हाईलाइट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल एफ एट। किसी को हाईलाइट करना है, इसको मान लीजिए आपने सेलेक्ट किया तो कंट्रोल दबा के आपको दबाना है एफ एट, तो ये आपका हो जाता है हाईलाइट, ठीक है। करके आप लोग देख लीजिएगा। सिक्सटी फाइव लास्ट क्वेश्चन है हमारी पीडीएफ का, ट्वेंटी फोर पेज की पूरी पीडीएफ थी। लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, तो मैंने अभी आपको दिखा दिया। लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में टेक्स्ट बॉक्स अभी मैंने आपको लगा कर दिखाया था, एफ टू जब हमने दबाया था देखिए टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे आ जा रहा था, ठीक है। इसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ये आपका टेक्स्ट बॉक्स कहलाता है। इसको आप उठा के बड़ा छोटा कहीं भी एडजस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लिब्रे ऑफिस संबंधित जो भी शॉर्टकट कीज होंगी वो इसी प्रकार से आपसे पूछी जाएंगी, तो इनको आप लोग बिल्कुल एक बार जरूर देख लीजिए। हंड्रेड परसेंट में से क्वेश्चन आपके फंसेंगे ही फंसेंगे। मैराथन क्लासेस है आपके लिए एम वन आर फाइव की, जो कि होने वाला है बाईस अगस्त को, ठीक है। इसी क्रम में हम कंटिन्यू चलेंगे और एम टू की, एम थ्री की और एम फोर की भी क्लासेस आपको मिलेंगी। कोशिश करेंगे तीस मिनट से साठ मिनट की वीडियो दें और सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा दें। तो इतने क्वेश्चन आपके होगा इसमें। आगे चलते हैं, कुछ और नए क्वेश्चन देखते हैं।